एक कप गेहूँ के आटे का बहुत ही क्रिस्पी चटपटे नाश्ते की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। इसे बनाना बेहद ही आसान है और बारिश के इस तरह के मौसम में ना इस तरह का गर्मा गर्म क्रिस्पी नाश्ता खाना बहुत ही अच्छा लगता है। चाय के साथ खा लीजिए या फिर आप इसे वैसे भी खा सकते हैं। Hello friends, welcome to my channel. अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो देखते हैं। तो सबसे पहले एक बाउल में हम लेंगे एक कप गेहूँ का आटा। इसे आपको अच्छे से छान लेना है। इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक और उसके बाद में बिल्कुल थोड़ा सा मतलब आधी चम्मच के करीब हम इसमें डाल देंगे अजवाइन, क्योंकि अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो हाथों से इस तरह से थोड़ा सा क्रश करके डाल दीजिए ताकि इसका बढ़िया सा फ्लेवर आ जाए। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसका एक टाइट आटा लगा लेना है। जैसे पूड़ी का आटा हम लगाते हैं ना, वैसा लगाना है आपको। रोटी के आटे से थोड़ा सा हार्ड लगाना है। तो ये आटा हमारा लग के तैयार हो गया है। इसे हम ढक कर रख देंगे 10 मिनट के लिए। तब तक हम बना लेते हैं इसकी स्टफिंग। इसके लिए मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है। इसमें हम डालेंगे कुछ वेजीज। तो मैंने यहाँ पे गाजर डाली है, जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है। एक मीडियम साइज़ की गाजर ली है मैंने। साथ ही मैं इसमें डाल दूँगी आधी शिमला मिर्च। इसे भी मैंने बिल्कुल बारीक बारीक ग्रेट कर लिया है। आप चाहें तो इन सब्जियों को चॉपर से चॉप भी कर सकते हैं। और इसमें मैं एक मीडियम साइज़ का प्याज भी डाल दूँगी। इसके अलावा आप इसमें बीन्स भी डाल सकते हैं या जो भी वेजिटेबल्स आप खाना चाहें वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। एक कच्चा आलू लिया है मैंने, इसे मैंने अच्छे से पानी से तीन से चार बार वॉश कर लिया है। कच्चे आलू को हमें ग्रेट कर लेना है ताकि इसके बड़े बड़े लच्छे बन जाए और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे। अगर आपके पास वेजिटेबल नहीं है, बहुत सारे नहीं है, मतलब एक दो ही है, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं या फिर सिर्फ़ आलू और प्याज भी ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक डाल के हम इसे मिक्स कर देंगे क्योंकि वेजिटेबल्स के अंदर मॉइस्चर होता है, पानी होता है, तो वो पानी हमें ड्रेन करना है। तो इसीलिए हम इसमें नमक डाल के इसे 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सब्जियों के अंदर, आलू के अंदर जितना भी पानी है वो सब इकट्ठा हो जाए। क्योंकि क्या है ना, अगर हम इसमें से पानी ड्रेन आउट नहीं करेंगे तो सब्जियाँ हमारी सौगी हो जाएगी और जो हम नाश्ता बनाएँगे वो बहुत ही सौगी सा हो जाएगा। तो इस सारी स्टफिंग को हम 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि सब्जियाँ जो है हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। 10 मिनट के बाद में ये देखिए सब्जियों में से जो पानी होता है, मॉइस्चर होता है, वो निकल गया है और सब्जियाँ भी सॉफ्ट हो गई है। अब हम इन्हें ना क्या थोड़ा सा स्क्वींच कर लेंगे ताकि सब्ज़ी हमारी गीली ना रहे, क्योंकि हमें इसकी स्टफिंग के लिए सब्जियाँ थोड़ी सी सूखी चाहिए। तो यहाँ पे इसमें जो पानी निकला है ना, उसे आप चाहें तो आटे में यूज कर सकते हैं आटा लगाने के लिए। हमने पहले ही लगा लिया था, लेकिन आप चाहें तो ये प्रोसेस बाद में भी कर सकते हैं। इस पानी को आप नॉर्मल रोटी बनाने के आटे लगाने में भी यूज कर सकते हैं या फिर किसी सब्जी में भी डाल सकते हैं। अगर कोई सब्जी बना रहे हो तो आप उसमें भी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे सब्जियाँ हमारी थोड़ी सी सूखी सी हो गई है।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीखेपन के लिए दो हरी मिर्च, जिसे मैंने बारीक बारीक कट कर लिया है। बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च स्किप कर सकते हैं। साथ ही में मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और उसके अलावा आप चाहें तो इसमें काली मिर्च क्रश करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ़ चिली फ्लेक्स ही डाल रही हूँ। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक हमने पहले भी डाला था, इसलिए नमक इस बार ज़्यादा नहीं डालेंगे। चटपटा फ्लेवर बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ चाट मसाला। अब इस सारी स्टफिंग को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है। हम इसमें बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं कर रहे हैं, लेकिन आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो ये स्टफिंग हमारी एकदम तैयार हो गई है। दूसरी तरफ़ आटा भी चेक कर लेते हैं तो आटा हमारा अच्छे से सेट हो गया है। अब इसके मैं बराबर बराबर तीन भाग कर लूँगी। आप चाहें तो चार भी कर सकते हैं, लेकिन मैं तीन ही लोइयाँ इसकी बना रही हूँ। तीनों लोइयाँ हमें बना के रख लेनी है। और लोइयाँ ना हम मीडियम साइज़ की बनाएँगे, जितना हम रोटी बनाते हैं ना, उतनी ही लोइयाँ बनानी है। अब एक लोई को उठा के मैंने प्लेटफॉर्म पे रख लिया है, इसे थोड़ा सा सूखे आटे से डस्ट करेंगे और इसे अब हम बेल लेंगे। तो बेलना कैसे है? ना तो आपको ज़्यादा मोटी रखनी है, ना ही आपको बिल्कुल पापड़ जैसी बनानी है। नॉर्मली हम जो रोटी बनाते हैं, उतनी थिकनेस की आपको इसको रोटी बनानी है और बहुत ज़्यादा बड़ी भी नहीं बनानी है। बस मतलब रोटी जितनी ही आपको बनानी है। और ये देखिए, इतनी थिकनेस की आपको ये रोटी रखनी है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, तीनों रोटियों को आप एक बार में बेल के रख लीजिए और इसके नीचे मैं थोड़ा सा सूखा आटा इस तरह से डस्ट कर दूँगी ताकि जब हम रोटियों के ऊपर स्टफिंग फैलाएँ तो वो नीचे वाली जो रोटी है वो प्लेटफॉर्म पे चिपके नहीं। अब इसके ऊपर हम डालेंगे स्टफिंग। अच्छे से चारों तरफ़ आपको स्टफिंग फैला देनी है क्योंकि इस नाश्ते में जितना भी टेस्ट और फ्लेवर है ना, वो सारा स्टफिंग का ही है। आप चाहें तो स्टफिंग के साथ थोड़ी सी हरी धनी की चटनी या फिर सेजवान सॉस भी लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा ही लगाना है, नहीं तो जो रोटियाँ हैं वो सौगी हो जाएगी और फिर ना फोल्ड करने में दिक्कत आएगी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, मैंने स्टफिंग चारों तरफ़ अच्छे से फैला दी है। अब इसके ऊपर हम क्या करेंगे, दूसरी रोटी को इसी तरह से कवर करके रख देंगे। इसीलिए मैंने आपको बोला था कि आप पहले तीनों रोटियों को एक साथ बना के रख लीजिए। फिर से इसके ऊपर हम एक बार और स्टफिंग फैलाएँगे। और अब लास्ट वाली रोटी को इसके ऊपर इस तरह से ओवरलैप कर देंगे। कॉर्नर्स को हम अच्छे से सील पैक कर देंगे। इस तरह से दबा दबा के आपको पैक कर देना है ताकि स्टफिंग बाहर ना निकले। और उसके बाद जो बची हुई स्टफिंग है उसको सबसे ऊपर वाली लेयर पे फैला देंगे। और अब रोटी को एक तरफ़ से उठा के इस तरह से फोल्ड कर देंगे। और ये देखिए नीचे आटा लगाने की वजह से जो नीचे वाली रोटी है वो प्लेटफॉर्म पे बिल्कुल भी नहीं चिपकी है। और दूसरी तरफ़ से भी इसी तरह से उठाते हुए पहली वाली के ऊपर ओवरलैप कर देंगे। तो हमारे पास ये इस तरह की एक शेप बन जाएगी। रोटी को थोड़ा सा खींच के आप चारों तरफ़ से इसको लेवल में ले लीजिए और जो कॉर्नर्स है उन्हें आप फोल्ड करके सील पैक कर दीजिए इस तरह से, ताकि अंदर की जो स्टफिंग है वो बाहर नहीं निकले।
तो इस तरह से हमें एक रेक्टेंगल शेप मिल जाएगी। इसको थोड़ा सा हाथों से चारों तरफ़ से इक्वल कर लेंगे और अब क्या करेंगे, बेलन लेके इसको बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से हम बेल लेंगे ताकि ये थोड़ी सी पतली और लंबी हो जाए। ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना है, बस हल्के हल्के हाथों से हमें इसको हल्का सा बढ़ा लेना है। अब आपको कोई भी होल वाली स्टेनर ले लेनी है या फिर स्टीमर का यूज़ भी कर सकते हैं और इसे ऑयल या घी से हम ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद में जो नाश्ता हमने बना के रखा था इसे प्लेस कर देंगे इसके ऊपर। ऑयल या घी लगाने से नाश्ता जो है वो चिपकेगा नहीं। और अब मैं इसे स्टीम कर रही हूँ तो कढ़ाई में या फिर बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दीजिए। पानी जब बॉयल होने लगे तो इसे आप स्टीम कर लीजिए कम से कम 10 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर और साथ ही इसे ढक दीजिए। दोनों तरफ़ से हम इसे स्टीम करेंगे 10 मिनट के लिए। 10 मिनट हो गए हैं 10 मिनट बाद में आप देख सकते हो ये बढ़िया से स्टीम हो गया है। बीच में मैंने इसे पलट भी दिया था, इसलिए ये दोनों तरफ़ से एकदम बढ़िया से स्टीम हो गया है। थोड़ा सा ठंडा होने पर किसी शार्प नाइफ से हम इसे इस तरह से एक एक इंच के पीसेस में कट कर लेंगे। मैं इसे लंबाई में कट कर रही हूँ, आप चाहें तो इसे बीच में कट करके दो टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए, मैं आपको इसको पास से दिखाऊँगी, इसकी जो अंदर की लेयर है ना, बहुत ही बढ़िया लग रही है। देखिए, देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है, बिल्कुल कलरफुल, स्टफिंग अच्छे से भरी हुई है। आप चाहें तो इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको कुरकुरा नाश्ता पसंद है तो हम इसे कुरकुरा बनाएँगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक बाउल में हम लेंगे दो चम्मच मैदा और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर। आप इसकी जगह गेहूँ का आटा भी ले सकते हैं या फिर चावल का आटा भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हमें इसकी एक पतली सी स्लरी बना लेनी है। स्लरी भी हमारी एकदम तैयार हो गई है। तो अब क्या करेंगे, एक नाश्ते को लेंगे और इस स्लरी में चारों तरफ़ से अच्छे से डिप करेंगे ताकि इसके ऊपर बढ़िया से कोटिंग हो जाए। और उसके बाद में हमने जो दूसरी तरफ़ तेल गरम करने के लिए रखा है उसमें एक एक करके नाश्ते को छोड़ते जाएँगे। आप चाहें तो इस नाश्ते को डीप फ्राई कर सकते हैं या फिर चाहें तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा तेल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस स्लरी से आप इसे कोट करते जाएँ और एक एक करके नाश्ते को तेल में छोड़ते जाएँ। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का मीडियम गर्म ही होना चाहिए ताकि नाश्ता हमारा इवनली अंदर से भी फ्राई हो जाए और ऊपर से एकदम क्रिस्प हो सके। बीच बीच में आप नाश्ते को चम्मच की सहायता से इस तरह से पलटते जाएँ ताकि चारों तरफ़ से ये एकदम क्रिस्पी हो जाए, इसकी जो लेयर है वो चारों तरफ़ से एकदम बढ़िया से क्रिस्प हो जाए। और मीडियम फ्लेम पर इसे आप पकने दीजिए ताकि अंदर से भी ये कच्चा ना रहे, अंदर से भी ये उतना ही अच्छे से पक जाए। दस मिनट तक फ्राई करने के बाद में ये चारों तरफ़ से एकदम बढ़िया से फ्राई हो चुके हैं। आप देख सकते हो चारों तरफ़ एकदम बढ़िया से कोटिंग हो चुकी है, बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है गोल्डन ब्राउन कलर का और लेयर भी हमारी काफ़ी क्रिस्पी दिख रही है। तो अब इसे हम निकाल लेते हैं।
और ये हमारे गेहूँ के आटे का क्रिस्पी कुरकुरा हेल्दी नाश्ता बनके तैयार है। तो बस अब इसे गर्मा गर्म सॉस, चटनी या फिर सेजवान सॉस के साथ सर्व कीजिए और बारिश के मौसम में इस गर्मा गर्म टेस्टी से क्रिस्पी कुरकुरे नाश्ते का आनंद लीजिए। इसे बनाना बेहद ही आसान है, साथ ही काफ़ी हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ़ वेजिटेबल्स का यूज़ किया है। आप अगर इसे फ्राई नहीं करना चाहते हैं तो आप इसे माइक्रोवेव में बेक भी कर सकते हैं और आप इसकी लेयर्स देख सकते हैं। दूर से देखने में ये बिल्कुल गार्लिक ब्रेड की तरह लग रहा है। आप इसमें थोड़ा सा गार्लिक भी डाल देंगे ना तो ये बिल्कुल गार्लिक ब्रेड का जैसा लगेगा। तो आई होप you guys आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। साथ ही अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करना ताकि वो भी इसे बना सकें। और मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में ऐसी अमेजिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।